Munawar ने निकलवाया Mannara को म्यूजिक वीडियो से। Mannara के साथ नहीं करना चाहते थे Munawar काम। हेलो, आप देख रहे हैं First India Telly, मैं हूं रजनी दुबे। भाई, बिग बॉस से बाहर निकलने के बाद जितने भी कंटेस्टेंट हैं उन्हें कोई ना कोई प्रोजेक्ट ज़रूर मिल रहा है। Mannara चोपड़ा ने अभिषेक के साथ म्यूजिक वीडियो किया, तो वहीं Munawar और hina khan का म्यूजिक वीडियो आया। ईशा मालविया का भी बहुत जल्द म्यूजिक वीडियो आने वाला है। लेकिन मैं आपको जो खबर बताने जा रही हूँ उसे सुनने के बाद आप शॉक ज़रूर होंगे, आपको झटका ज़रूर लगेगा। क्या आपको पता है, अभिषेक और Mannara का म्यूजिक वीडियो जब आया तो Mannara काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थी। जब उन्हें कहा गया कि उनके अपोजिट अभिषेक होंगे, वो काफ़ी खुश थी अभिषेक के साथ म्यूज़िक वीडियो करने में। दोनों का म्यूज़िक वीडियो भी आया, लोगों को उनकी केमिस्ट्री भी पसंद आई। अब बारी आती है Munawar की, और जब Munawar के पास हल्की हल्की सी म्यूज़िक वीडियो का स्क्रिप्ट आया तो उन्हें सजेस्ट किया गया Mannara का नाम। जी हाँ, जिस तरह से घर के अंदर दोनों की केमिस्ट्री दिखाई गई थी, दोनों की बॉन्डिंग दिखाई गई थी, उसके चलते उन्हें Mannara के साथ म्यूज़िक वीडियो करने के लिए अप्रोच किया गया। लेकिन यहाँ पर Munawar ने साफ तौर पर मना कर दिया कि उन्हें Mannara के साथ नहीं काम करना है। यहाँ तक कि hina khan का नाम Munawar ने दिया था। उन्होंने कहा था कि मुझे hina khan के साथ इस म्यूज़िक वीडियो में काम करना है, यानी कि hina khan को म्यूज़िक वीडियो Munawar ने दिलाया है और Mannara को उस म्यूज़िक वीडियो से निकलवा दिया, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि Mannara के साथ उनके नाम को लिंक अप किया जाए। जिस तरह से घर के अंदर उनकी केमिस्ट्री दिखाई गई थी, बाहर आने के बाद काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई, उनके नाम को जोड़ा भी जाता था, उनका हैशटैग भी बन गया था Munara. लेकिन अब Munawar नहीं चाहते कि उनका नाम Mannara चोपड़ा के साथ जोड़ा जाए, इसलिए उन्होंने Mannara के साथ काम करने से मना कर दिया। ये काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग खबर है। जो फैंस हैं उनको ज़ोरदार झटका ज़रूर लगा होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं सभी चाहते थे कि इन दोनों का म्यूज़िक वीडियो आए, लेकिन Munawar ऐसा नहीं चाहते थे। वो नहीं चाहते थे Mannara चोपड़ा के साथ काम करना। वेल, इस पर आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।